नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पर Brinder Study IQ GK पर। फ्रेंड्स, आज आपके लेकर आया हूँ AGRICULTURE GK के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, SSC, UPSC, railway, NDA, CDS, FKD या फिर कोई भी स्टेट एग्जाम, तो फ्रेंड्स सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, मैंने आपके सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सेक्टिव लिए और आने वाले एग्जाम में मैक्सिमम क्वेश्चन आपको मेरी ही वीडियो से मिलेंगे। तो फ्रेंड वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो फ्रेंड्स स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, who is the father of green revolution in India? तो आंसर हो जाएगा डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, जिनको कंसीडर करा जाता है as father of green revolution in India में। Next question, who is the father of green revolution in world? तो आंसर हो जाएगा डॉक्टर नॉर्मैन बरलॉन्ग, जिनको कंसीडर करा जाता है as father of green revolution in world. Next question, when green revolution is started in India? तो आंसर हो जाएगा नाइनटीन सिक्सटीज़ में। फ्रेंड्स, ग्रीन रेवोल्यूशन इंडिया में कब स्टार्ट हुआ था? तो आंसर हो जाएगा नाइनटीन सिक्सटीज़ में। Next question, green revolution is related to, तो आंसर हो जाएगा एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के साथ। Next question, grey revolution grey revolution is related to, तो answer is fertilizers. Next question, what is scientific study of soil is called? Answer is pedology. Friends, scientific study of soil को क्या बोलते हैं? तो आंसर हो जाएगा pedology. Next question, which sector is the backbone of Indian economy? तो answer is agriculture sector. Friends, agriculture sector को ना इंडियन इकोनॉमी का बैकबोन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, where was the first agriculture university of India was established? तो आंसर इज पंतनगर। अगर आपसे ये पूछा है कि पंतनगर कहाँ पर है, मतलब कौन सी स्टेट में है, तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश यानी कि यूपी। और ये कब इस्टेब्लिश हुई थी? तो आंसर होगा नाइनटीन सिक्सटीज़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, who wrote the book mutation research? तो answer is Muller. Next question, golden rice variety has been developed which is rich in which vitamin? तो आंसर इज विटामिन ए। तो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आपको ये पता होना चाहिए कि विटामिन के कितने टाइप्स होते हैं। तो answer is two types, water soluble और फैट सॉल्युबल। जो फ्रेंड्स वाटर सॉल्युबल होते हैं ना, vitamin B and C are water soluble and other vitamin are called fat soluble, यानी कि विटामिन आपका ए हो जाएगा, डी हो जाएगा, के हो जाएगा और विटामिन ई। नेक्स्ट कर लेते हैं, blue revolution is related to with production of, तो answer is fish. Next question, where is the Indian Agriculture Research Institute found located? Answer is New Delhi. Next question, round revolution is related to, तो आंसर इज पोटैटो प्रोडक्शन, यानी कि आलू की प्रोडक्शन से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, name the gas which is release from paddy crop, तो आंसर इज मीथेन। अगर आपसे केमिकल फार्मूला पूछा जाए तो C H four, chemical name पूछा जाए तो आंसर मीथेन। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, which state of India is known as granary of India and India's bread basket? Answer is Punjab state. Friends, बात हो रही है पंजाब स्टेट की, अगर कैपिटल पूछी है तो चंडीगढ़, अगर हरियाणा की कैपिटल पूछी है तब भी चंडीगढ़।
अगर आपसे ये पूछा जाए कि सीएम कौन है पंजाब के, तो आंसर हो जाएगा कैप्टन अमरिंदर सिंह। नेक्स्ट में लेते हैं, science related with vegetable culture is called as, तो आंसर इज ओलेरीकल्चर। फ्रेंड्स आपको इस वीडियो में मैं आपको 25 क्वेश्चन करवाऊंगा, उसके बाद मैं आपको वही 25 क्वेश्चन रिवाइज भी करा दूँगा ताकि आपको सारे क्वेश्चन हमेशा के लिए याद हो जाएं। फिर लास्ट में मैंने आपके टेस्ट भी रखा है, तो आपने क्या करना है, उनके आंसर जो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताने हैं। नेक्स्ट में लेते हैं, white revolution is related to, तो आंसर इज मिल्क प्रोडक्शन या फिर डेयरी प्रोडक्शन से रिलेटेड। नेक्स्ट में लेते हैं, N G Ranga award is related to which field, तो आंसर इज एग्रीकल्चर। फ्रेंड्स जो एन जी रंगा अवार्ड है ना वो किस फील्ड से रिलेटेड है, तो आंसर हो जाएगा agriculture. Next question, name the technique that reduce the amount of water consumption in cultivation, तो आंसर इज माइक्रो इरिगेशन या फिर drip irrigation. Next question, what is silviculture, तो answer is growing and cultivation of trees, या फिर आप ये भी कह सकते हो फॉरेस्ट डेवलपमेंट। फ्रेंड्स अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, और आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक और टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हो as Brinder Study IQ GK। और फ्रेंड्स आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा, मैंने ऑलरेडी आपको आपके लिए मैंने काफ़ी सारा कंटेंट डाल रखा है। मैंने साइंस gk की सीरीज़ भी स्टार्ट करी है, gk की 8000 क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट कर रखी है, तो आप वो जाके वो वीडियो भी जाकर जरूर देख लेना, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी यूजफुल होंगी। नेक्स्ट में लेते हैं, India start dash in the world in milk production, तो answer is first rank. Friends milk production में इंडिया ना नंबर 1 पे आता है। नेक्स्ट में लेते हैं, which is the main agency for procurement, procurement storage and distribution of food grains in India, तो आंसर इज एफ सी आई यानी कि food corporation of India. Basically friends जो एफ सी आई है ना, इसका काम क्या है, ये क्या करती है, जो फार्मर्स होते हैं ना उनसे ये अपना जो उनके जो फूड ग्रेन जैसे गेहूँ है, चावल है, उनसे ये खरीद लेती है एट एम एस पी यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया निर्धारित करती है या फिर वो तय करती है। नेक्स्ट को लेते हैं, what is the full form of N A F E D, तो answer is national agriculture cooperative marketing federation of India. और बेसिकली इसका काम क्या है, to procure oil seeds, pulses and cotton at M S P. Friends इसका काम क्या है, ये पल्सेस और कॉटन खरीदती है फार्मर से एट एम एस पी यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस के ऊपर। Next question, what is the full form of M S P, यानी कि क्वेश्चन मैंने आपको पहले बता दिया इसका answer minimum support price. Next question, silver fibre revolution is related with production of, answer is cotton. Friends 25 question है एग्रीकल्चर से रिलेटेड, ये पार्ट फर्स्ट है फ्रेंड्स, आने वाले दिनों में आपके इसको इसके और भी पार्ट आपको मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स मैंने आपके लिए टेस्ट भी रखा था, उससे पहले मैं आपको ये क्वेश्चन रिवाइज करा देता हूँ ताकि आपको सारे क्वेश्चन इसी ही वीडियो में याद होए और हमेशा के लिए। तो फ्रेंड्स स्टार्ट कर लेते हैं। Who is the father of green revolution in India, तो answer doctor M S Swaminathan. Next question, who is the father of green revolution in world, तो answer doctor Norman Borlaug. Next question, when green revolution is started in India, तो आंसर इज नाइनटीन सिक्सटीज़ में।
Next question, green revolution is related to, तो answer is agriculture production. Next question, grey revolution is related to, तो answer is fertilizer. Next question, what is scientific study of soil is called, तो answer is pedology. Next question, which sector is the backbone of Indian economy, तो answer is agriculture sector. Friends, agriculture sector को ना इंडियन इकोनॉमी की बैकबोन बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, where was the first agriculture university of India was established, तो आंसर इज पंतनगर। स्टेट पूछिए कहाँ पर है, तो आंसर आएगा उत्तर प्रदेश यानी कि UP. Next question, who wrote the book mutation research, तो answer is Muller. Next question, golden rice variety has been developed which is rich in, answer is vitamin A. Next question, blue revolution is related to with the production of, answer is fish. Next question, where is the Indian Agriculture Research Institute located, तो answer is New Delhi. Next question, round revolution is related to, तो answer is production of potato यानी कि आलू की प्रोडक्शन से related. Next question, name the gas which release from the paddy crop, तो आंसर इज मीथेन या फिर सी एच फोर अगर आपसे केमिकल फार्मूला पूछा जाए तो। Next question, which state of India is known as granary of India and India's bread basket, answer is Punjab. Next question, science related with vegetable culture is called, answer is olericulture. Next question, white revolution is related to, तो आंसर इज मिल्क और dairy production. Next question, N G Ranga award is related to which field, तो answer is agriculture. Next question, name the technique that reduce the amount of water consumption in the crop cultivation, तो आंसर इज माइक्रो इरिगेशन या फिर drip irrigation. Next question, what is silviculture, तो answer is growing and cultivation of tree या फिर फॉरेस्ट डेवलपमेंट भी आप कह सकते हो, यानी कि growing more and more trees. Next question, India stand dash in the world in the milk production, तो answer is first rank. Next question, which is the main agency for the procurement, storage and distribution of food grain in India, तो आंसर इज एफ सी आई यानी कि food corporation of India. Next question, what is the full form of N A F E D, तो answer is national agriculture cooperative marketing federation of India. Next question, what is the full form of M S P, यानी तो answer is minimum support price. Next question, silver fibre revolution is related to with the production of, तो आंसर इज कॉटन। फ्रेंड, जो 25 क्वेश्चन थे मैंने आपको ये रिवाइज भी करा दिया। आई, आई होप आपको सारे क्वेश्चन इसी ही वीडियो में याद हो गए होंगे। तो फ्रेंड्स आप देखते हैं कि कौन कौन इसके जो आंसर मैं आपको क्वेश्चन दूंगा ना, तो आपने क्या करना है, उनके आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताने हैं, और उससे मुझे पता चला कि जो मैंने आपको कराया आपको समझ में आया कि ये नहीं आया। तो फ्रेंड्स मैंने आपके लिए टेस्ट भी रखा था। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, Which revolution is related, white revolution is related to, next question, blue revolution is related to with the production of. तो फ्रेंड्स दो क्वेश्चन है, आपने क्या करना है, आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताने। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और मिनिमम टेन फ्रेंड्स का शेयर जरूर करेगा। Thank you so much for watching my video, please like share and comment. मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से टॉपिक पर। Thank you so much and wish you all the best for your upcoming exam. Thank you so much.